गत 2 दिन से जो डीप डिप्रेशन की स्थिति बनी हुई है वो आज भी बरकरार है, किंतु आशा की जा रही है, जैसा प्रेडिक्शन किया गया है कि शाम तक कुछ स्थिति नॉर्मल हो सकती है। इस बीच में मैं ये कहना चाहता हूं कि पूरे आइलैंड्स के अंदर एक भी ऐसी कोई वारदात नहीं हुई है जिसमें जान या माल का कोई नुकसान हुआ हो। केवल मात्र जो हमारे टूरिस्ट हैवलॉक और नील के अंदर आए हुए हैं उनको वहां पर रुकने के लिए कहा गया है, क्योंकि सी का वेदर खराब है, इसलिए हमने उन्हें हिदायत की है कि वो ज्यादा सुरक्षित होटल्स के अंदर हैं, वहीं पर रुकें। मैं देशवासियों के बतलाना चाहता हूं, जो भी टूरिस्ट यहां पर आया हुआ है वो 100% सुरक्षित है, एंजॉय कर रहा है। केवल मात्र उन्हें सी रफ होने के कारण अनुमति नहीं दी जा रही। हमारे शिप वहां पर हमने भेज दिए हैं, जैसे ही मौसम थोड़ा सा नॉर्मल होगा उन्हें पोर्ट ब्लेयर के अंदर शिफ्ट कर दिया जाएगा।